नमस्कार, स्वागत है आपका technical Sarthi यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि HDFC net banking के द्वारा हम beneficiary को कैसे डिलीट या remove कर सकते हैं। दोस्तों, beneficiary को डिलीट या remove इसलिए करते हैं ताकि हम ऐसे व्यक्ति को गलती से पैसे ना ट्रांसफ़र कर दें जिसे हमने पहले ऐड किया था केवल एक दो पेमेंट करने के लिए। दोस्तों, beneficiary delete करने के लिए हमें सबसे पहले गूगल क्रोम ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पर सबसे पहले HDFC net banking login करने के लिए हमें सर्च बॉक्स में HDFC login लिख के हमें सर्च कर लेना है। इसके बाद हमें यहाँ पर नेट बैंकिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे यह लोड होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर कुछ देर वेट करने के बाद आप देखेंगे कि हमारे सामने एक लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें कस्टमर आईडी या फिर यूज़र आईडी एंटर करना है। यहाँ पर यूज़र आईडी एंटर करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको सर्च बॉक्स में देख लेना है कि एक लॉक वाला सिंबल यहाँ पर होना चाहिए। इस लॉक वाले सिंबल का मतलब होता है कि आपका ये जो वेबसाइट है वो बिल्कुल सिक्योर है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना यूज़र आईडी लिख के कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें पासवर्ड एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर वेरीफाई सिक्योर एक्सेस आईडी वाले ऑप्शन पर हमें टिक मार्क लगा देना है और उसके बाद हमें लॉगिन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर पासवर्ड एंटर करने के बाद हमें लॉगिन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। HDFC net banking में लॉगिन करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का होम पेज दिखाई देगा। यहाँ पर हमें फंड ट्रांसफ़र वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें इंक्वायरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर फर्स्ट वाला ऑप्शन आप देखेंगे view our delete list of beneficiary, इस पर हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद हमारे सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर हम transfer to other bank, NEFT, RTGS और IMPS वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके लिए हमें व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद हमें स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे यहाँ पर आप देखेंगे कि जितने भी beneficiary है वो सारे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर जिस भी beneficiary को आपको डिलीट करना है उसको यहाँ पर सिंपली सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद डिलीट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, जैसे ही आप इस beneficiary को डिलीट कर देंगे उसके बाद आप इस beneficiary को पैसे नहीं भेज पाएंगे। तो दोस्तों, सोच समझ के और डिटेल्स को चेक करके ही अपने beneficiary को डिलीट करें। यहाँ पर दोस्तों डिलीट करने के लिए हम केवल डिलीट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर डिटेल्स कंफर्म करने के बाद, यानी beneficiary को डिलीट करने के लिए सारी डिटेल्स देख के और उसके बाद हमें कंफर्म कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो beneficiary है वो सक्सेसफुली डिलीट हो गया है। दोस्तों, अब आप इस beneficiary को रुपए ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। दोस्तों, HDFC net banking से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.